तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं Samsung मोबाइल के तीन सुपर कूल फीचर के बारे में बताने वाला हूं, या बोल सकते हैं तीन हिडन फीचर के बताने वाला हूं, जो कि Samsung मोबाइल में प्री इंस्टॉल प्री इंस्टॉल रहते हैं और उसको इनेबल कैसे करेंगे, उसको यूज़ कैसे करेंगे और एक्चुअल में क्या होने वाले हैं ये फीचर और आपको कहाँ मिलेंगे, एक एक चीज़ बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। सबसे पहला जो फीचर है वो है स्क्रीनशॉट को लेके। अगर आप यहाँ स्क्रीनशॉट लेते हैं तो आप नीचे देखेंगे एक टूल बार आता है, आपको दिख रहा होगा ये नीचे टूल बार आ रहा है। तो उस टूल बार का नाम होता है स्क्रीनशॉट टूल बार। दोस्तों इस टूल बार को कैसे ऑन करेंगे और उसमें क्या-क्या फीचर होते हैं तो उसके बारे में बताता हूँ सबसे पहले तो इसको ऑन करने के लिए आपको जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आप यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, आपको जाना है एडवांस फीचर में। एडवांस फीचर में जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ ऑप्शन मिलेगा स्क्रीनशॉट का, एंड then सबसे ऊपर आपको ऑप्शन मिलने वाला है स्क्रीनशॉट टूल बार का। तो आपको इसको ऑन कर लेना है। बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑफ रहता है तो आपको इसको कर लेना है ऑन। ऑन करने के बाद उसके नीचे एक और ऑप्शन मिल रहा है डिलीट शेयर स्क्रीनशॉट, आपको उसको भी ऑन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों मैं आपको उसके फीचर का यूज़ करके बताता हूँ। लाइक आप देखेंगे मैंने यहाँ पर कोई भी अपनी एक फ़ोटो खोली, तो लाइक मैंने यहाँ वाली फ़ोटो खोली, मैंने इसका स्क्रीनशॉट लिया। आप देखेंगे मैं यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले रहा हूँ। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा, तो जैसे ही आप ये एडिट वाले पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देखेंगे एक ब्लू कलर का बॉक्स हाईलाइट हो रहा है। जैसे ही मैं उस पर क्लिक कर दूंगा तो उसने उतना एरिया ऑटोमेटिक ले लिया जो भी स्क्रीनशॉट का काम का है। उसके बाद आपको यहाँ डाउनलोड वाले पे क्लिक कर देंगे और आपकी फ़ोटो वहीं की वहीं आपकी वैसी की वैसे स्क्रीनशॉट आपका सेव हो जाएगा। आप देखेंगे स्क्रीनशॉट उतने का उतना आपका सेव हो चुका है, जो कि बहुत शानदार फीचर। अगर कहीं आप फोटोज़ या वीडियो का स्क्रीनशॉट, फोटोज़ का स्क्रीनशॉट लेते हैं तो आप वहाँ से ईजिली कट कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों इसमें जो काम का फीचर ये है, लाइक आपने यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट लिया, स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको यहाँ पर एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको देखेंगे क्या ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पेंसिल बनी हुई है। पहले तो आप यहाँ पर कुछ टाइप करना चाहते हैं या ऐसा कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। इसके लिए आपको इस पर क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे पेन्स दिए हुए हैं, पेन्स या पेंसिल जिससे आप लिखना चाहें। ये कलर्स दिए हुए हैं, कलर्स आप यहाँ से चूज़ भी कर सकते हैं और डिफ़ॉल्ट में बहुत सारे कलर दिए हुए हैं, आप यहाँ से कलर भी चूज़ कर सकते हैं। और ये मेथड भी, इसकी पेंसिल कितनी डार्क हो, हाईलाइट कितनी ज़्यादा हो, तो आप ये भी यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। लाइक ये आप देख रहे होंगे, ये मैंने यहाँ से ऐसा करके चूज़ कर दिया, तो आप इसका यहाँ से यूज़ भी कर सकते हो। और अगर आपको मिटाना हो तो यहाँ पर रबड़ भी दिया गया है, आपको यहाँ इरेज करने के लिए आप यहाँ रबड़ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर रबड़ भी दिया गया है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद जो आपको कमाल का इसमें क्या फीचर दिया गया है, ये सब इरेज करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आप ये सब हो गया, उसका डाउनलोड करना है तो डाउनलोड के लिए यहाँ कर सकते हैं, शेयर करना है तो डायरेक्ट यहाँ यहाँ से उसको शेयर भी कर सकते हैं। दोस्तों जैसा कि मैंने वहाँ पर एक ऑप्शन ऑन कराया था डिलीट शेयर इमेज का, जैसे ही आप यहाँ पर शेयर इमेज पे क्लिक करेंगे तो आपकी फ़ोटो डिलीट हो जाएगा या स्क्रीनशॉट यहाँ से ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा।
उसके बाद दोस्तों इसमें जो कमाल का फीचर यह है, अगर आप कोई किसी बड़ी चीज़ का स्क्रीनशॉट ले रहे हैं, लाइक आप ये देख सकते हैं जैसे मैसेज का है, मैं यहाँ स्क्रीनशॉट ले रहा हूँ इस मैसेज वाले इनबॉक्स का पूरे का। उसके बाद आप यहाँ देखेंगे आपको एक ये ये ऑप्शन मिल रहा है ऊपर चलने के लिए। तो अब क्या होगा दोस्तों, ये कंटिन्यू ऊपर ऊपर स्क्रीनशॉट लेता जाएगा, मतलब लॉन्ग स्क्रीनशॉट। आप देखेंगे यहाँ पर लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी आप स्क्रीनशॉट टूल बार की मदद से लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। आप दिख रहे होंगे स्क्रीनशॉट लॉन्ग ले लिया गया है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप जैसे यहाँ स्क्रीनशॉट पे क्लिक करेंगे, स्क्रीनशॉट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर डायरेक्ट इसको ओपन कर सकते हैं। जिस ऐप में ओपन करना है तो आप यहाँ से डायरेक्ट ओपन भी कर सकते हैं। उसके बाद वहाँ बगल में आपको एडिट का ऑप्शन मिल रहा है और यहाँ डायरेक्ट यहाँ से शेयर करना हो तो डायरेक्ट यहाँ से भी शेयर कर सकते हैं दोस्तों। बहुत ही शानदार फीचर है दोस्तों ये वाला। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वाला फीचर कैसा लगा। दोस्तों उसके बाद जो मैं दूसरा फीचर बताने वाला हूँ वो भी बहुत कमाल का फीचर है। उसके लिए आपको ले चलता हूँ मैं मैसेज में। मैं आपको ले चुका हूँ मैसेज में। आप देख सकते हैं दोस्तों ये एक मैसेज मैंने खोल के रखा हुआ है जिसकी एक कन्वर्सेशन खोल के रखी हुई है। यहाँ पर दोस्तों आप जैसे व्हाट्सएप पे चैट का जो वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं बैकग्राउंड, वैसे ही यहाँ पर भी आप पर्टिकुलर चैट का वॉलपेपर सेट कर सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं बैकग्राउंड। आप देख रहे होंगे यहाँ थ्री डॉट्स में जाने के बाद आपको दिख रहा होगा कस्टमाइज वॉलपेपर का ऑप्शन। जैसे ही आप जाएंगे यहाँ पर आपको प्री डिफाइंड इतने सारे कलर दिए हुए हैं। अगर आप कलर लेना चाहें तो यहाँ से कर सकते हैं, नहीं तो गैलरी से अपनी फ़ोटो या कहीं भी आपके पास कोई वॉलपेपर है तो आप उसको डायरेक्ट क्लिक करके उसको भी वहाँ पर सेट कर सकते हैं। और नीचे आप इसका कंट्रास्ट लेवल भी सेट कर सकते हैं कि कैसे आपका ये नीचे दिखे आपका टेक्स्ट। सिंपली आप यहाँ कर देंगे तो आप ये देखेंगे यहाँ पर सेव हो चुका है। ये मेरे एक कन्वर्सेशन के लिए चैट करा है। अब मैं दूसरी कन्वर्सेशन में जाऊँगा तो आप देखेंगे वो नहीं दिखेगा क्योंकि मैंने उस पर्टिकुलर कन्वर्सेशन के लिए ही उसको सेव करा है। आप हर कन्वर्सेशन के लिए अलग से अपना कस्टम वॉलपेपर लगा सकते हैं मैसेज में जाके, जो कि samsung के हर डिवाइस में आपको अवेलेबल मिल जाएगा दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ये वाला वाला फीचर भी पसंद आया होगा दोस्तों। जो तीसरा बताने वाला हूँ लास्ट फीचर, वो भी बहुत काम का है। तो उसके लिए आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ डिस्प्ले वाले ऑप्शन पे। यहाँ जाएंगे डिस्प्ले वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आपको जाना है, सॉरी डिस्प्ले वाले पे नहीं, आपको यहाँ जाना है वॉलपेपर वाले ऑप्शन पे। वॉलपेपर पे जाने के बाद आपको यहाँ जाना है गैलरी में और एक वॉलपेपर को सेट करने के लिए आपको लेना है। तो मैं आपको बताऊंगा उसके बाद में यूज़ है क्या। लाइक आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने एक ये वॉलपेपर लिया, चूज़ करा अपना, डन करा। डन करने के बाद अब आपको यहाँ पूछेगा होम स्क्रीन और लॉक स्क्रीन और लॉक होम या लॉक दोनों के लिए, तो मैंने दोनों के लिए उसको चूज़ करा। यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे होंगे यहाँ पर दोनों का लेआउट आ गया, होम स्क्रीन का और लॉक स्क्रीन का। अगर मैं यहाँ पर हो, होम स्क्रीन को चेंज करूँगा तो आप देखेंगे लॉक स्क्रीन वाला भी चेंज हो रहा है, दोनों का लेआउट चेंज हो रहा है। बट हम चाहते हैं कि होम स्क्रीन का लेआउट अलग रहे और लॉक स्क्रीन का लेआउट अलग रहे, दोनों अलग अलग हो जाए पर सेम फोटो रहे। तो उसके नीचे आपको एक ऑप्शन मिल रहा होगा, देखेंगे सिंक्रोनाइज माई एडिट, आपको उसको हटाना है टिक से। और उसके बाद आप जैसे होम स्क्रीन का आप सेट कर सकते हैं ऐसा जैसा आप चाहें, और उसके बाद लॉक स्क्रीन को अलग से सेट कर सकते हैं। दोनों में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, दोनों आप अलग-अलग चाहें जैसा भी चाहें वैसा सेट कर सकते हैं। आप देख रहे हैं जो पहले नहीं कर पा रहे थे, अब आप एक ही वॉलपेपर को दोनों अलग-अलग सेट कर पाएंगे एक ही टाइम पे। सिंपली आप इस पर क्लिक कर देंगे तो दोनों पे आप देखेंगे अलग अलग आएगा। जैसे ये होम स्क्रीन पे ऐसा लगाया था और लॉक स्क्रीन पे देखेंगे वहाँ पर बिल्कुल अलग आ रहा होगा, आपको दिख रहा होगा। तो आप ऐसा इसका यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ये तीनों फीचर पसंद आए होंगे दोस्तों। तो थैंक यू। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूँगा। और दोस्तों अगर आप हो सके तो मेरे वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल रहा होगा, तो उसको Subscribe करना ना भूलें ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।